प्रणाम, मैं Garima Singh. सबसे बड़ा सवाल में आज बात महिला सम्मान की और महिला सम्मान की इस लड़ाई में सियासत की भी। दरअसल देश का दिल दिल्ली, जिसमें घमासान है पिछले पांच दिन से महिला सम्मान पर, और इसकी जद में जो सबसे बड़ा चेहरा है वो है दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal. पहले से बड़ा संकट झेल रहे हैं शराब घोटाले का, अंतरिम जमानत पर है, दो जून को सरेंडर करना है अदालत के सामने, और इसके बीच में उन्हीं की पार्टी की राज्यसभा सांसद swati maliwal ने एक बड़ा और बेहद गंभीर आरोप लगाया। एफआईआर दर्ज हुई सोलह मई को। हालांकि सिलसिलेवार तरीके से मैं आपको बताऊंगी कि कब मामला शुरू हुआ, कितनी देर की खामोशी रही, लेकिन जो एफआईआर दर्ज हुई सोलह मई को, उसमें swati maliwal ने बड़े गंभीर आरोप लगाए और ये कहा कि वो तेरह मई को arvind kejriwal से मिलने पहुंची थी उनके आवास पर, सुबह के तकरीबन नौ से सवा नौ के बीच। और इस एफआईआर में जो कहा गया वो ये, ये एफआईआर मेरे पास भी है, विभव कुमार पर आरोप लगाए गए। विभव कुमार केजरीवाल के पर्सनल असिस्टेंट, और क्या कहा उन्होंने? He started slapping me with his full force. He slapped me seven to eight times at least while I continued screaming and brutally dragged me and deliberately pulled my shirt up. My shirt buttons opened and shirt flew up. I landed on the floor while hitting my head on the center table. मुझे मारा गया, थप्पड़ मारे गए, मेरा सिर मेरे बालों से पकड़कर टेबल पर दे मारा गया और मैं मदद के लिए चिल्ला रही थी, लेकिन उस बीच मेरे पास मदद के लिए कोई नहीं आया। ये एफआईआर में गंभीर आरोप है swati maliwal के, और जितने भी आरोप हैं उनमें से ज्यादातर नॉन बेलेबल आरोप हैं, जिनमें ज्यादा से ज्यादा सात साल तक की भी सजा हो सकती है। तीन सौ आठ, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ चौवन बी, पांच सौ छह और पांच सौ नौ। और इस मामले में आज की सबसे बड़ी अपडेट ये कि जो आरोप लगाए गए उसको लेकर मेडिकल चेकअप हुआ swati maliwal का दिल्ली के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल में, एम्स में, और आज सुबह उसकी मेडिकल रिपोर्ट भी आ गई। और इस मेडिकल रिपोर्ट में जो सबसे बड़ा संकट हुआ arvind kejriwal के लिए या फिर पार्टी के लिए, वो ये कि पुष्टि हो गई सारे आरोपों की।
swati maliwal से मारपीट की पुष्टि हुई और इसमें लिखा है bruise bruise over proximal left leg, bruise bruise over right cheek below right eye, यानी कि दाईं तरफ की आंख के नीचे चोट के निशान हैं और बाएं पैर में भी चोट के निशान हैं। अब जाहिर है ये मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद और बड़ा घमासान हुआ और इसके ठीक बाद दिल्ली पुलिस की एक टीम पहुंची arvind kejriwal के घर और वहां से सेक्रेटरी पीए विभव कुमार को अरेस्ट कर लिया गया। अब ये बड़ा सवाल है कि जिस व्यक्ति के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो, नॉन बेलेबल ऑफेंसेस जिसके खिलाफ हो, जिसके खिलाफ एनसीडब्ल्यू यानी नेशनल कमीशन फॉर विमेन ने नोटिस चस्पा किया हो, वो व्यक्ति अगर arvind kejriwal के घर से यानी कि मुख्यमंत्री आवास के घर से मिलेगा, अरेस्ट होगा, तो सवाल उठने लाजमी है। और ये 13 मई की कहानी जहां से शुरू होती है, 13 मई की मैंने आपको बताई ही कि सुबह पहुंची थी swati maliwal मिलने के लिए arvind kejriwal से। arvind kejriwal के बारे में बताया गया कि वो घर पर नहीं थे, पीए विभव कुमार सामने आए, उनको मनाने की कोशिश हुई, लेकिन swati maliwal लगातार चिल्ला रही थी, लगातार अपशब्दों का इस्तेमाल कर रही थी। ये दूसरी तरफ की कहानी है जो विभव कुमार ने अपनी कंप्लेन दी है सिविल लाइंस पुलिस स्टेशन में, ये वो कहानी है। अब ऐसे में
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल बोलो जुबां केसरी।
दो तरफ की जो कहानी है इसमें कुछ मामला पेचीदा भी दिखता है। हालांकि आज तीस हजारी कोर्ट ने अग्रिम जमानत की याचिका विभव कुमार की खारिज कर दी है। अरेस्ट है विभव केजरी, विभव कुमार। अब 13 मई से लेकर 16 मई, 13 मई का वाकया है, सिविल लाइंस थाने भी पहुंचती हैं swati maliwal मुख्यमंत्री आवास से निकलकर सीधे, लेकिन वहां उन्होंने कोई कंप्लेन दर्ज नहीं कराई और वहां से वो वापस लौट गई। तो 13, 14 और 15 मई खामोशी रही, सन्नाटा रहा। 16 मई को एफआईआर दर्ज हुई, फिर मेडिकल हुआ और उसके बाद आज ये अरेस्टिंग हो गई। और इस बीच सियासत कितनी बारीकी से घुसती हुई नजर आई। बड़ा इंतजार था कि arvind kejriwal सामने आएंगे, arvind kejriwal इस पर कुछ कहेंगे, लेकिन अभी थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की arvind kejriwal ने और swati maliwal पर कुछ न कहते हुए उन्होंने जो बातें कही वो ये कि मैं अपने सारे विधायकों के साथ, सारे बड़े नेताओं के साथ पहुंचूंगा bjp ऑफिस कल सुबह 12 बजे, जिसको चाहे प्रधानमंत्री गिरफ्तार कर सकते हैं, वो जेल का खेल खेल रहे हैं।
ये तो कहा, लेकिन swati maliwal पर arvind kejriwal चुप रह गए। अब बड़ा सवाल है, रेखा शर्मा भी आरोप लगा रही हैं, एनसीडब्ल्यू की जो प्रेसिडेंट है, कि केजरीवाल ने विभव कुमार को छिपा कर रखा। घूम ही रहे थे विभव कुमार लगातार arvind kejriwal के साथ। आपको याद होगा लखनऊ की प्रेस कॉन्फ्रेंस में arvind kejriwal थे, अखिलेश यादव थे, संजय सिंह बैठे हुए थे। सवाल arvind kejriwal से हुआ swati maliwal के विषय में, माइक संजय सिंह ने ले लिया और कहा कि हम सब साथ खड़े हैं, आम आदमी पार्टी एक परिवार है। लेकिन उसके पहले की जो एक और प्रेस कॉन्फ्रेंस है संजय सिंह की, नजर उस पर भी जरूरी हो जाता है डालना, क्योंकि उसके बाद के घटनाक्रम बड़े चौंकाने वाले हैं और आश्चर्यजनक तरीके से बदले हैं। संजय सिंह ने जो 14 मई को प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें बाकायदा यह कहा था कि कल सुबह arvind kejriwal से मिलने swati maliwal उनके आवास पर पहुंची। ड्राइंग रूम में वो केजरीवाल का इंतजार कर रही थी। इस बीच मुख्यमंत्री के पीए विभव कुमार वहां पहुंचे, उनके साथ अभद्रता और बदतमीजी की। मुख्यमंत्री के संज्ञान में, यानी कि केजरीवाल के संज्ञान में यह घटना है, वो सख्त कार्रवाई करेंगे। स्वाति ने देश और समाज के लिए बहुत काम किया है, वो हमारी सीनियर और पुरानी नेता है। ये पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी संजय सिंह की। लेकिन उसके बाद जैसे ही एफआईआर दर्ज हुई, ठीक वैसे ही आतिशी, सौरभ भारद्वाज, तमाम लोग एक सिलसिलेवार तरीके से सामने आने शुरू हुए और बयान दर बयान बदलता चला गया। आतिशी का बयान, उन्होंने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने आरोप यह लगा दिया कि swati maliwal BJP का मोहरा है, अवैध भर्ती मामले में उन पर भ्रष्टाचार के आरोप हैं, bjp इस ग्राउंड पर उन्हें ब्लैकमेल कर रही है, एंटी करप्शन ब्यूरो ने उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज की है और अगर swati maliwal से उस दिन केजरीवाल मिल लिए होते तो जो आरोप विभव कुमार पर हैं वही आरोप केजरीवाल पर होते। ये बड़ा आरोप आतिशी लगा रही हैं। सौरभ भारद्वाज ने कहा कि bjp के लोग swati maliwal के संपर्क में हैं और उन्हें टूल बनाया जा रहा है आम आदमी पार्टी के खिलाफ। इस बीच दो बड़े जो जरूरी अपडेट्स हैं वो भी आपको बताना लाजमी हो जाता है। दो वीडियो क्लिप जारी हुए, एक 52 सेकंड का वीडियो क्लिप और दूसरा 32 सेकंड का वीडियो क्लिप। और इन दोनों वीडियो क्लिप्स के जरिए आम आदमी पार्टी ने यह बताने की कोशिश की कि अगर swati maliwal के साथ सच में अभद्रता और बदतमीजी, मारपिटाई हुई होती तो फिर वो वीडियो क्लिप में जिस तरीके से धमकाती हुई दिख रही हैं वहां के सारे स्टाफ को, केजरीवाल के घर के स्टाफ को, वो कैसे संभव था? आप शब्द कह रही हैं और बोल रही हैं, धमकी दे रही हैं कि सबकी नौकरियां ले लूंगी। इसके ठीक बाद वो सीएम आवास से जब निकल रही हैं तो बिल्कुल सही सलामत ठीक ठाक निकल रही हैं।
कहीं पर लंगड़ाते हुए नजर नहीं आई swati maliwal. तो इन दोनों वीडियो क्लिप्स का आधार बनाकर लगातार अब आम आदमी पार्टी अपने डिफेंस में यह कहते हुए उतर आई है कि bjp सियासत कर रही है। और निसंदेह पिछले तीन दिन से जब से एफआईआर दर्ज हुई तब से bjp बड़ी हमलावर है और बड़े नेताओं की फौज bjp की भी सामने है मैदान में। सोचिए जरा, देश की वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमण, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी कि ये सीएम महिलाओं को क्या सुरक्षा देगा, महिलाओं के खिलाफ है केजरीवाल। पार्टी का चरित्र देखिए कि आपने दिल्ली में एक भी महिला कैंडिडेट नहीं उतारा, सोमनाथ भारती को टिकट दे दिया, जो सोमनाथ भारती पत्नी की पिटाई के आरोपी हैं। और आज शहजाद पूनावाला ने यह कहा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि arvind kejriwal ने विभव कुमार को संरक्षण दिया है, वो बचाने का प्रयास कर रहे हैं। केजरीवाल बाहर आए और ये बताएं कि विभव के पास आखिर ऐसे कौन से राज हैं जिसके वजह से कार्रवाई के बजाय केजरीवाल निम्न स्तर पर जाकर भी उसे बचाने का प्रयास कर रहे हैं, संरक्षण दे रहे हैं। तो एक बारगी जब swati maliwal की जो कहानी है वो सुनते हैं तो लगता है कि राज्यसभा सांसद के साथ, और राज्यसभा सांसद भी छोड़ दीजिए, अगर एक महिला के साथ सीएम आवास में इतनी अभद्रता और बदसलूकी होती है तो निसंदेह कार्रवाई होनी चाहिए। फिर दूसरी तरफ की जो कहानी है, जो वीडियो क्लिप्स के जरिए आम आदमी पार्टी रखने की कोशिश कर रही है, वो एक अलहदा कहानी है। और जो तीसरी कहानी है जो bjp से जुड़ती है कि क्योंकि भ्रष्टाचार की आरोपी है swati maliwal, bjp दबाव बना रही है। और bjp का ट्रिक यही है कि पहले वो दबाव बनाते हैं, फिर मामला दर्ज करते हैं, फिर जेल में डालते हैं और फिर सियासत करते हैं। तो ये तमाम चीजें कहीं क्या किसी एक बिंदु पर मिलती हुई, जुड़ती हुई दिखती हैं, लेकिन अगर सवाल महिला सम्मान का है तो फिर सवाल पूछे जाने ये भी चाहिए कि बृजभूषण शरण सिंह से लेकर प्रज्वल रेवन्ना और प्रज्वल रेवन्ना से लेकर मणिपुर की वो सारी महिलाएं जिनके बारे में मणिपुर की राज्यपाल अनुसुईया उइके कहती हैं कि जीवन भर में इतनी जबरदस्त हिंसा कहीं नहीं देखी, जिस पर कार्रवाई सिफर, बृजभूषण शरण सिंह पर सिफर, प्रज्वल रेवन्ना पर सिफर, और मणिपुर में भी एन बीरेन से लेकर जो मुख्यमंत्री थे वहां के, सबकी जिम्मेदारियां भी सिफर।